जब भी हम investments की बात करते हैं तो एक आम आदमी जिसको investments की ज़्यादा नॉलेज ना हो या फिर एक ऐसा इंसान जिसने इन्वेस्टमेंट के क्या क्या बेस्ट ऑप्शंस अवेलेबल हैं इनको कभी एक्सप्लोर करके देखा ही ना हो, ऐसे इंसान के मन में जब investments की बात आती है तो उसको क्या क्या ऑप्शंस दिखाई देते हैं। अगर आप अपने ऑफिस में अपने कलीग से या आसपास के लोगों से पूछ के देखेंगे तो 90 टू 95% लोग या तो FD का नाम लेंगे या फिर आरडी का नाम लेंगे या फिर सबसे बड़ा कोई नाम ले लेगा तो वो PPF का नाम लेगा। और एक्चुअली में जितना भी पैसा आज तक इन लोगों ने कमाया होगा वो सारा पैसा या तो इन्होंने सेविंग्स बैंक अकाउंट में रखा हुआ होगा या फिर अगर बहुत ज़्यादा कहीं पर इन्वेस्ट कर दिया होगा तो इन्होंने PPF में अपना पैसा इन्वेस्ट कर दिया होगा। क्योंकि PPF ही एक ऐसा ऑप्शन बन जाता है जहाँ पर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ज़्यादा मिल जाता है, आपको 80C में टैक्स डिडक्शन भी मिल जाता है और मैच्योरिटी के बाद जो पैसा आता है वो भी टैक्स फ्री होता है। तो PPF जनरली में ऐसे लोगों की बहुत अच्छी चॉइस बन जाती है। वहीं अगर दूसरी तरफ आप थोड़े से और ज़्यादा समझदार लोगों की बात करेंगे जिनका एक्सपीरियंस थोड़ा सा ज़्यादा है, जो कि काफ़ी लंबे समय से अपना पैसा इन्वेस्ट करते आ रहे हैं, अगर आप उनसे इन्वेस्टमेंट्स ऑप्शंस के बारे में पूछेंगे तो इनके पास ऑप्शंस होंगे जैसे कि NPS है या फिर एनएससी है या फिर यूलिप प्लान्स जिनको investments प्लस इंश्योरेंस प्लान कहा जाता है। और भी दूसरे ऑप्शंस आपको सुनने में मिल जाएंगे जैसे कि बैंक्स के अपने रिटायरमेंट प्लान्स होते हैं, एलआईसी के रिटायरमेंट प्लान्स होते हैं या एलआईसी की दूसरी पॉलिसीज। और दूसरे थोड़े से उम्रदार लोगों की बात कर लेते हैं तो इन लोगों को जो ऑप्शंस दिखाई देते हैं वो दिखाई देते हैं प्रॉपर्टी में अपना पैसा इन्वेस्ट करना। तो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना भी अपने आप में काफ़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट होती है और इसके लिए इनपुट भी काफ़ी बड़ा चाहिए होता है। तो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना सही है या गलत है तो ये एक बिल्कुल ही डिफरेंट डोमेन है, तो इसकी बात हम आज के इस वीडियो में नहीं करेंगे। तो जितनी भी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस की हमने अभी तक बात की है जो कि मैक्सिमम लोगों को समझ में भी आती हैं, फिर चाहे वो FD हो या PPF हो या NPS हो, क्या इन सभी इन्वेस्टमेंट्स ऑप्शंस में अपना पैसा इन्वेस्ट कर देना आपके लिए सही होगा? क्या अगर आप अपना सारा पैसा सिर्फ और सिर्फ इन्हीं ऑप्शंस में डाल देते हैं तो क्या आपका पैसा अपने मैक्सिमम पोटेंशियल पे ग्रो कर पाएगा? इन्हीं सब चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है रंजन, आप देख रहे हैं youreverydayguide. तो आगे बढ़ने से पहले अगर हम सबसे पहले नज़र डाल लेते हैं इन सभी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस के returns पर, तो अगर हम सबसे पहले बात करते हैं सेविंग्स बैंक अकाउंट की, तो सेविंग्स बैंक अकाउंट से जो आपको मैक्सिमम returns या मैं बोलूँ मैक्सिमम इंटरेस्ट जो आपको देखने को मिलता है वो मिलता है 3% का। वैसे तो जनरली जो बैंक्स देते हैं वो देते हैं 2.5% या 2.75% का इंटरेस्ट, लेकिन कुछ बैंक्स ऐसे भी हैं जो 10 लाख या 15 लाख अगर आप अपने सेविंग्स बैंक अकाउंट में रखते हैं तो वो आपको 3% तक के इंटरेस्ट भी दे देंगे। उसके बाद अगर हम सबसे फेवरेट इन्वेस्टमेंट ऑप्शन की बात कर लेते हैं यानी कि FD की, FD यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट की, तो फिक्स्ड डिपॉजिट पे जो मैक्सिमम इंटरेस्ट आपको देखने को मिलता है वो मिलता है 6% का। PPF से आपको returns मिलते हैं 7.1% के। अगर हम एनएससी की बात करते हैं तो एनएससी में आपको मिल जाते हैं 6.8% के returns. वहीं अगर हम सबसे ज़्यादा returns की बात करते हैं तो वो आपको मिल जाते हैं NPS से, जो कि ऑलमोस्ट अराउंड 9 टू 10% के returns आपको मिल जाते हैं। NPS क्योंकि मार्केट लिंक्ड होता है तो मार्केट जैसा परफॉर्म करेगी NPS से आपको returns भी उसी हिसाब से मिलेंगे। वहीं अगर आप अपनी investments अपनी डॉटर या गर्ल चाइल्ड के लिए करते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, वो मिल जाता है सुकन्या समृद्धि योजना का, जिसके returns आपको देखने को मिल जाते हैं 7.6% परसेंट के। तो अगर आप अपना पैसा इन सभी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस में डाल रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं, और अगर मैं आपसे ये सवाल पूछूं कि क्या आपका पैसा एक्चुअली में ग्रो कर रहा है, तो आप भी कहेंगे कि हाँ भैया मेरा पैसा तो ग्रो कर रहा है। अगर मुझे किसी इन्वेस्टमेंट ऑप्शन से पाँच से छः परसेंट के रिटर्न्स भी मिल जाते हैं तो मैं तो एक्चुअली में पॉजिटिव में रहता हूँ ना। अगर मैं ईयरली अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूँ एक लाख रुपये और अगर उन एक लाख रुपये पे मुझे ईयरली पाँच से छः हज़ार रुपये मिल जाते हैं तो यहाँ तो मेरा पैसा ग्रो ही कर रहा है। और वहीं अगर मैं अपना पैसा PPF में इन्वेस्ट कर देता हूँ जहाँ से मुझे सेवन पॉइंट वन परसेंट के रिटर्न्स भी मिलते हैं, एट्टी सी में टैक्सेशन का बेनिफिट भी मिलता है और पंद्रह साल बाद जो मेच्योरिटी होती है उस मेच्योरिटी पे भी मुझे कुछ भी टैक्स पे नहीं करना है। तो इससे अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस मेरे लिए और क्या होगा। तो इस बात पे मैं आपको सही भी बोलूँगा और गलत भी बोलूँगा। सही इसलिए बोलूँगा क्योंकि यहाँ पर आपको अल्टीमेटली प्रॉफिट तो हो रहा है, फिर चाहे आपको पाँच परसेंट के रिटर्न्स मिल रहे हैं या सात परसेंट के रिटर्न्स मिल रहे हैं, आपका पैसा ग्रो तो कर रहा है। लेकिन गलत आप वहाँ पे हो जाते हैं कि जो भी रिटर्न्स आपको मिल रहे हैं, चाहे पाँच परसेंट के या सात परसेंट के, उन रिटर्न्स के अपोजिट क्या आपने जिस कंट्री में आप रहते हैं उस कंट्री का इन्फ्लेशन रेट उसको भी आपने ध्यान में रखा है। अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि इंडिया का जो करंट इन्फ्लेशन रेट है वो है सिक्स परसेंट एंड अबव, यानी कि छः परसेंट से भी ऊपर का इन्फ्लेशन रेट इस वक्त इंडिया का है। और एज पर आरबीआई ये जो इन्फ्लेशन रेट है सिक्स परसेंट का, अभी लंबे समय तक जो इन्फ्लेशन रेट रहने वाला है वो सिक्स परसेंट के ऊपर ही रहने वाला है। इन्फ्लेशन का मतलब हो गया महंगाई, और महंगाई तो कम होने वाली है नहीं। और इंडिया का इन्फ्लेशन रेट तो फिर भी कम है। क्या आप जानते हैं कि यूएस का इन्फ्लेशन रेट कितना है? यूएस का इन्फ्लेशन रेट है नाइन पॉइंट वन परसेंट का। और इन्फ्लेशन के इतने ज़्यादा हाई होने के बहुत सारे रीजंस होते हैं, फिर चाहे वो वॉर हो या सप्लाई चेन का इशू हो या कच्चे तेल के दाम ही क्यों ना हो। तो कहने का मतलब ये है कि इंडिया का जो इन्फ्लेशन रेट है वो फिर भी कम है, यानी कि सिक्स परसेंट और सिक्स परसेंट से थोड़ा सा ऊपर ही है। तो अगर हम वापस उसी बात पे आ जाते हैं कि क्या आपका पैसा एक्चुअली में ग्रो कर रहा है, तो अगर आपको किसी भी स्कीम से सेवन परसेंट के रिटर्न्स मिल भी जाते हैं और अगर हम उस सेवन परसेंट रिटर्न्स में से सिक्स परसेंट का जो इन्फ्लेशन है उसको घटा देते हैं तो आपके जो फाइनल रिटर्न्स बन जाते हैं, जो इफेक्टिव रिटर्न्स बन जाते हैं, वो बन जाते हैं वन परसेंट के। यानी कि आपके इन्वेस्ट किए हुए एक लाख रुपए पे आपको सालाना सेवन परसेंट के हिसाब से सात हज़ार रुपए के रिटर्न्स तो मिल जाते हैं। आपका पैसा दिखने में तो एक लाख सात हज़ार रुपये बन जाता है, आपको एक तसल्ली मिल जाती है कि हाँ मेरा पैसा एक लाख रुपए से बढ़कर एक लाख सात हज़ार रुपये हो गया है। लेकिन एक्चुअली में अगर हम उन एक लाख सात हज़ार रुपये की वैल्यू की बात करते हैं तो इन्फ्लेशन के हिसाब से उन एक लाख सात हज़ार रुपये की जो वैल्यू होगी वो वैल्यू होगी एक लाख एक हज़ार रुपये। यानी कि आपको जो पैसा इफेक्टिवली ग्रो करता है वो सिर्फ वन परसेंट रेट के हिसाब से ही ग्रो कर रहा है। यानी कि आपको फाइनली जो रिटर्न्स मिलते हैं वो एक लाख रुपए पे एक हज़ार रुपये ही मिलते हैं।
क्या कीजिएगा इस धनराशि का?
तो अगर आप अपनी investments को सिर्फ PPF या NPS तक ही सीमित कर देते हैं, यानी कि यहाँ पर आप इन्फ्लेशन को सिर्फ थोड़े से ही मार्जिन से बीट कर पा रहे हैं। देखिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप कोई गलती कर रहे हैं या फिर आपको अपना पैसा NPS, FD, PPF इन सब चीज़ों में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन हाँ मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर आप अपना पैसा सिर्फ और सिर्फ इन्हीं स्कीम्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो यहाँ पर आप कोई समझदारी भी नहीं दिखा रहे हैं। यानी कि अगर आप सिर्फ सिक्स परसेंट या सेवन परसेंट के रिटर्न्स लेकर ही खुश हो रहे हैं, संतुष्ट हो रहे हैं, तो यहाँ पर आप अपने पैसों को सही से ग्रो करने का मौका नहीं दे रहे हैं। आपने उन पैसों को सिर्फ जमा के रख दिया है। इससे आप गरीब तो नहीं होंगे, लेकिन हाँ अमीर बनने का सपना भी आपका कभी पूरा नहीं हो पाएगा। तो आपको समझना होगा कि जो भी पैसा आप अपनी सैलरी से कमा रहे हैं या बिजनेस से लेकर आ रहे हैं वो आपकी कमाई का सिर्फ एक जरिया है। जो आप नहीं जानते वो ये कि अगर आप अपनी मेहनत से कमाए हुए इन्हीं पैसों को, इन्हीं investments को फिक्स रिटर्न्स वाली स्कीम से ज़्यादा अगर आप इक्विटी investments यानी कि स्टॉक रिलेटेड जो ऑप्शंस होते हैं, डायरेक्ट Stocks हैं या Mutual Funds हैं, अगर आप इनमें अपना पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं अगले 10 साल के लिए या 15 साल के लिए, तो फाइनली जो आपको returns देखने को मिलेंगे 10 साल या 15 साल बाद, उन returns को देख के आप खुद भी चौंक जाएंगे। आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपका पैसा कैसे 3 गुना या 4 गुना तक बढ़ गया है। 10-15 साल में पैसे का 3 गुना या 4 गुना हो जाने का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर आपको 300% के returns मिलने वाले हैं या 400% के returns मिलने वाले हैं। एक्चुअली में यहाँ पर जो फॉर्मूला काम करता है वो काम करता है कंपाउंडिंग का। सिर्फ कंपाउंडिंग की वजह से ही आपका जो पैसा होता है वो लगातार क्योंकि इंक्रीज करता रहता है, उस इंक्रीज पैसे पे आपको फिर से इंटरेस्ट मिलता है। और जैसे जैसे आप अपना पैसा रेगुलर इंटरवल पे इन्वेस्ट करते रहते हैं, ये जो कंपाउंडिंग का इफेक्ट है, ये कंपाउंडिंग का इफेक्ट ओवर द टाइम काफी ज्यादा इंक्रीज कर जाता है। तो ये जो फिक्स्ड रिटर्न वाली स्कीम है, जैसे कि PPF एक स्कीम है जहां से आपको 7% के returns देखने को मिलते हैं, इनके कंपैरिजन में अगर मैं एक म्यूचुअल फंड की बात कर लेता हूँ, यानी कि कोई भी एक लार्ज कैप या large cap and mid cap mutual fund जहां पर आपका रिस्क भी काफ़ी कम रहता है, तो अगर आप एक ऐसे म्यूचुअल फंड में भी अपना पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं तो यहाँ से आपको ओवर द टाइम अगर आप 10 साल की बात करते हैं या 15 साल की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको ईजिली 13% या 15% या 16% तक के भी returns देखने को मिल सकते हैं। तो अगर मैं आपको ऑनलाइन जो एस आई पी कैलकुलेटर्स होते हैं अगर उसी में आपको एक सिंपल सी कैलकुलेशन करके दिखा देता हूँ, तो अगर आप गूगल पर सर्च करते हैं एस आई पी कैलकुलेटर और अगर आप किसी भी एस आई पी कैलकुलेटर को ओपन कर लेते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक एस आई पी कैलकुलेटर ओपन करके रखा हुआ है, तो अगर हम अज्यूम करते हैं कि अगर आप मंथली पाँच हज़ार रुपये भी इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपने इन्वेस्ट किए मंथली पाँच हज़ार रुपये, तो मैंने यहाँ पर डाल दिया फाइव थाउजेंड रुपीज़ और आपने ये जो इन्वेस्टमेंट की है ये इन्वेस्टमेंट आपने की है अगले पंद्रह साल के लिए। और अगर मैं एक्सपेक्टेड रेट ऑफ returns को बहुत ज़्यादा ना बढ़ा के अगर मैं यहाँ पर इसको सिर्फ और सिर्फ तेरह परसेंट कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपने जो यहाँ पर टोटल पैसा इन्वेस्ट किया था वो इन्वेस्ट किया था आपने नौ लाख रुपए, लेकिन आपको जो रिटर्न मिलते हैं पंद्रह साल के बाद वो आपको मिलते हैं सत्ताईस लाख सेवेंटी एट थाउजेंड, यानी कि आपको जो पैसा है वो पंद्रह साल में तीन गुना से भी ज़्यादा हो जाता है। तो तेरह परसेंट के जो returns है जनरली जो लार्ज कैप Mutual Funds होते हैं वो ऑलमोस्ट अराउंड साढ़े बारह तेरह परसेंट के returns तो दे देते हैं, लेकिन अगर आप इन्हीं फंड्स में अगर आप लार्ज कैप के साथ mid cap, small cap, multi cap या फ्लेक्सी कैप Mutual Funds भी ऐड कर देते हैं और अपना एक अच्छा पोर्टफोलियो बना लेते हैं तो यहाँ पर जो आपको returns देखने को मिल सकते हैं वो बहुत ईजिली आपको यहाँ पर पंद्रह से सोलह परसेंट returns देखने को मिल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर हाईएस्ट जो है वो पंद्रह परसेंट के रिटर्न चूज कर लेता हूँ। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो आपने नौ लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे वो नौ लाख रुपए पंद्रह परसेंट के हिसाब से पंद्रह साल बाद आपको मिलते हैं तैंतीस लाख चौरासी हजार रुपए के आसपास। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप स्टॉक रिलेटेड investments को चूज करके अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं और अगर आप यहाँ पर तेरह परसेंट के हिसाब से भी रिटर्न जोड़ लेते हैं, जो कि मुझे लगता है कि तेरह परसेंट के returns तो आपको लॉन्ग टर्म में किसी भी हाल में मिलने ही चाहिए, तो लॉन्ग टर्म में Mutual Funds या स्टॉक से तेरह परसेंट के रिटर्न जनरेट ना कर पाना मुझे लगता है कि इसमें कुछ भी मुश्किल है। तो तेरह परसेंट के हिसाब से भी जो भी पैसा आप इन्वेस्ट करते हैं वो पंद्रह साल में थ्री टाइम्स हो जाते हैं। अब हो सकता है कि आपको यहाँ पर एक डाउट ये भी आए कि पिछले छह सात महीने में जो मार्केट का हाल था वो तो सबने देखा ही है कि लोगों को यहाँ पर माइनस छह परसेंट, माइनस दस, माइनस बारह परसेंट तक के भी रिटर्न देखने को मिले हैं। बिल्कुल ऐसा हुआ है और स्टॉक मार्केट में ऐसा होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कुछ ना कुछ रेगुलर इंटरवल में कुछ ना कुछ मार्केट में टर्बुलेंस आते ही रहते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आपका पैसा बिल्कुल खत्म हो जाएगा या जीरो हो जाएगा या फिर जो भी आपने पैसा इन्वेस्ट किया था वो पैसा भी आपको वापस नहीं मिलेगा। और एक्चुअली मैं आपको बता दूं कि एक स्मार्ट इन्वेस्टर वही होता है जो कि मार्केट की इसी कंडीशन का फायदा उठा के, यानी कि मार्केट जब नीचे की तरफ जाती है, जब डाउन जाती है, इसी चीज़ का फ़ायदा उठा के वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करने की कोशिश करता है, क्योंकि मार्केट हमेशा डाउन जाए ऐसा नहीं होता है, मार्केट कभी ना कभी तो वापस अपने आप को रिटर्न करने की कोशिश करेगी। तो मार्केट जब नीचे से ऊपर की तरफ जाती है तो यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिलता है। और मुझे लगता है कि मार्केट का जो सबसे खराब हाल देखने को मिला था वो मिला था कोरोना के समय पर, जब मार्केट एक दो महीने के अंदर अंदर ही बहुत तेज़ी से बहुत शार्पली नीचे की तरफ गई थी। और एक्चुअली में आप देखेंगे कि जब मार्केट ने अपने आप को रिटेन किया था तो कोरोना के बाद ही लोगों को सबसे ज़्यादा रिटर्न्स देखने को मिले थे। और यही वो समय था जब एक्चुअली में लोगों ने अपना पैसा इन्वेस्ट करके seventy percent, eighty percent, even hundred percent से ऊपर तक के भी रिटर्न जनरेट किए थे। तो खैर बातें तो बहुत सारी हो गई हैं। अगर मैं इस वीडियो के फाइनल कंक्लूजन की बात करता हूँ, फाइनल पॉइंट्स की बात करता हूँ कि आपको यहाँ पर क्या करना चाहिए। देखिए, अगर आप अपना पैसा फुल पोटेंशियल से ग्रो करना चाहते हैं, कम समय में अगर आप अपने पैसे को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करते हुए देखना चाहते हैं, तो आपके लिए बेहतर यही होगा कि जो भी आपके सेविंग्स हैं, जितना भी पैसा आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उस इन्वेस्टमेंट्स का मेजर पोर्शन आपको इक्विटी में ज़रूर इन्वेस्ट करके रखना चाहिए। आप अगर NPS में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं या PPF में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं या FD में भी अगर आप अपना पैसा रखते हैं तो आप ज़रूर रखिए। ऑब्वियसली आपको इमरजेंसी फंड्स की कभी भी जरूरत पड़ सकती है, तो आप सेविंग्स बैंक अकाउंट में या FD में अपना इमरजेंसी फंड रख सकते हैं, लेकिन उसके अलावा आपको इक्विटी में भी अपना पैसा जरूर इन्वेस्ट करके रखना चाहिए। अब इक्विटी में आप कितना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, इसका एक बहुत सिंपल सा फॉर्मूला होता है जो कि जनरली आपको हो सकता है कि सुनने या देखने को भी मिला हो। वो है कि जितनी भी आपकी एज इस वक्त है, अगर आप उस एज को हंड्रेड में से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप थर्टी ईयर्स के हैं तो अगर मैं हंड्रेड में से थर्टी को सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ तो यहाँ पर हमारे पास जो वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है सेवेंटी की, यानी कि सेवेंटी परसेंट अमाउंट जो भी आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं उस इन्वेस्टमेंट का सेवेंटी परसेंट अमाउंट आप इक्विटी में जरूर इन्वेस्ट करके रखें। सेम इसी तरीके से अगर आपकी एज फिफ्टी ईयर्स की है तो हंड्रेड माइनस फिफ्टी यानी कि फिफ्टी परसेंट अमाउंट आप इक्विटी में इन्वेस्ट करके रख सकते हैं। और ऑब्वियसली जो सेकंड पार्ट है यानी कि जो थर्टी परसेंट अमाउंट है या फिफ्टी परसेंट अमाउंट है, इसको आप जो फिक्स्ड इनकम स्कीम्स होती हैं यानी कि जो PPF है या NPS है या FD है, इनमें आप इन्वेस्ट करके रख सकते हैं। अब जैसे कि आपको फिक्स्ड इनकम स्कीम के अलावा जो दूसरा ऑप्शन मिल गया है वो मिल गया है Mutual Funds का या Stocks का। अगर आप Stocks में डायरेक्टली इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप उसमें भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप सबसे आसान तरीका जो है वो है म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने का। अगर आप म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, किस फंड में कितना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, अगर आप इन सभी चीज़ों के ऊपर और भी ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो मैं ऑलरेडी इन सभी टॉपिक्स के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूँ, फिर चाहे वो लार्ज कैप म्यूचुअल फंड हो या मिड कैप हो या स्मॉल कैप Mutual Funds हो, आप इन वीडियोज़ को जाकर रेफर कर सकते हैं। और इन सभी चीज़ों के अलावा अगर फिर भी आपकी कुछ क्वेरीज रह जाती हैं, यानी कि किस म्यूचुअल फंड में आपको पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए, किस एज के हिसाब से कौन सा म्यूचुअल फंड आपके लिए सही है, या अगर किसी भी इन्वेस्टमेंट में या किसी भी चीज़ में आप मेरी हेल्प चाहते हैं तो इस वीडियो के पिन कमेंट में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपनी वेबसाइट का लिंक डाला हुआ है। उस लिंक पे जाके यानी कि youreverydayguide.in पे जाके आप अपनी क्वेरी मुझे सेंड कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि जो भी क्वेरी आपकी आती है उस क्वेरी का मैं जल्दी से जल्दी आपका जवाब दे पाऊँ। तो इसी के साथ मैं आज की वीडियो यहाँ पर क्लोज करता हूँ। आई होप आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिल पाई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करके मुझे बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.